हेलो दोस्तो आज मैं आप लोगे के लिए लेकर रहा हूँ फिट जी का बहुत ही फेमस टेस्ट का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर जी हाँ दोस्तो फिट जी का बहुत ही फेमस टेस्ट एफटी आरी यानि कि फिट जी टेलेंट रिवाड एकजामनेशन 2024 का दोस्तो ये मैं पेपर लेकर आया हूँ तो ये जो हमारा पेपर हुआ था 7 जनवरी 2024 को हुआ था और बात करें दोस्तो क्लास का तो वैसे स्टूडेंट जो कि अभी आप लोग क्लास 8 में प्रेजेंट होंगे और बहुत जल्द आप लोग जाईएगा क्लास 9 में यानि कि मार्च अप्रेल 2024 से दोस्तो आप लोग क्लास 9 में चले जाएगा अभी फिलहाल जनवरी में बात करें तो आप लोग होंगे क्लास 8 में दोस्तो आप लोगा ये रहा पेपर वन टोटल चार पेपर होता है आप लोगा तो ये दोस्तो पेपर वन paper 1 में दोस्तों यहाँ पर बात करें duration का तो 80 minutes timing है यहाँ पर दोस्तों maximum marks का बात करें तो 135 maximum marks है यहाँ पर दोस्तों हम लोग देख सकते हैं कि जो हमारा paper है इसको total 3 section में divide किये गया है section 1, section 2, section 3 and जो दोस्तो paper 1 है हमारा सिर्फ और सिर्फ IQ based है यानि कि reasoning का सिर्फिस में question में लेगा तो यहाँ पर हमारा section 1 है दोस्तों NTSC basis पर है second section है आपर J main और third section है आपर J advance level का है तो यह दोस्तों हो गया है आपर section wise and यहाँ पर अगर बात करें marking scheme का तो अगर आप लोग का response सही होता है तो plus 3 marks and अगर आप लोग का response गलत होता है तो minus 1 marks यानि कि negative marking भी है तो आप लोग को बहुत ही careful होकर इसको solve करना होगा तो दोस्तों यहाँ से हमारा start है first section जिसका recommended timing 20 minutes रखा गया है and हमारा यहाँ पर section 1 में total line MCQ type questions देखने को मिल रहा है दोस्तों जिसमें A, B, C and D total 4 options होंगे जिसका सिर्फ और सिर्फ एक ही options सही होगा तो यहाँ पर question number 1, 2, 3, 4, 5, 6 आप लोग के screen पर और दोस्तों जैसा है कि आप लोग जानते हो कि यह original paper है तो आप लोग इसका screenshot भी ले सकते हो and इसको solve भी कर सकते दोस्तों मैं इसी वीडियो के last में इन सभी का जो official answer की है वो भी provide करूँगा दोस्तों so that अगर आप लोग में से कोई भी बच्चा बना रहे है इसको तो अपना answer की official answer की से match कर सके तो यहाँ पर हो गया 1 से लेकर 6 तक का question अब बात कर लेते हैं 7, 8 and 9 का यहाँ से दोस्तों हमारा यहाँ पर total two passage type questions मिलेगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही option से होगा तो passage 1 दोस्तों यहाँ पर and इससे related question number 10, 11 and 12 and हमारा second passage दोस्तों यह रहा and इससे related question number 13, 14 and 15 यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कि हमारा यहाँ से second section start है जिसका रिखोमेंटरी टाइमिंग हाफ है नावर यानि की 30 मिनट्स रखा गया है and यहाँ पर हमारा total 9 MCQ type questions इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही option सही होगा तो यह रहा question number 16, 17 सबसे पहले तो भी 16 and इसके बाद यह रहा 17, 18, 19 20, यह रहा दोस्तो 21 and 22, 23 and 24 और इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा total 2 passage type questions और दोनों passage से total 3, 3 questions पुछेगे हैं आप लोग से जिसका सिर्फ और सिर्फ एक ही option सही होगा तो दोस्तों passage 1 यह रहा and यहाँ पर उससे related question number 25, 26, 27 question number 28 to 30 के लिए दोस्तों यहाँ पर यह रहा second passage तो second passage दोस्तों यहाँ पर यह complete होते हैं आप लोगा and इसके बाद यह रहा 28, 29 and 30 और इसी के साथ दोस्तों हमारा यहाँ से third section start होता है जिसका recommended timing half an hour है यानि की 30 minutes and यहाँ पर हमें total 9 MC को type questions देखने को मिल रहा है यह दोस्तों J advanced level हो गया तो इसमें थोड़ा सा difficulty level ज्यादा मिलेगा आप लोग को यह हो गया 31, 32, 33 and 34 35 भी आप लोग देख सकते हो और मैं दोस्तों हर एक question पर sufficient timing दे रहा हूं so that आप लोग इसका screenshot ले सको तो यह होगा 35 तक and 36, 37, 38, 39 यहां पर हमें देखने को मिलेगा total 2 passage type questions and दोनो passage type में 3-3 questions आप लोग से पूछा जाएगा जिसका शिर्फ और सिर्फ एक ही option सही होगा तो यह रहा दोस्तो comprehension 1 and इसे related question 40, 41 and 42 यहां पर हमारा second question अलब second passage and इसे related 43, 44 and 45 तो यार इसे साथ जो हमारा यह paper था वो खत्म होता है यहां पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि rough work के लिए space दिया गया है यानि कि आप लोग कोई भी extra support नहीं किया जाएगा और अब बात आता है यहां पर हमारा answer की का तो दोस्तो answer की FTARE यानि कि FITG talent reward examination 2023 जो कि हमारा हुआ था 7 जैन्वारी 2024 को तो दोस्तों यहां पर आप लोग class 9 में चले जाएगा 2024 के marketplace से और अभी फिलाल आप लोग class 8 में होंगे तो paper 1 का दोस्तों answer की आप लोग के screen पर question no.1 से लेकर 45 तक का और इसका भी screenshot ले सकते हो तो इसी के साथ दोस्तों हमारा जो paper 1 था वो आप लोग का complete होता है और next video paper 2 आएगा और अगर आप लोग दुसरे class का हो तो आप लोग comment कर सकते हो कि उस class का भी मैं ऐसा ही PDF provide कर सको और दोस्तों आप लोग यह PDF चाहिए तो आप लोग हमारे टेलेग्राम चैनल को join कर सकते हो तो यार मिलते है next video में तब तक bye when thank you for watching this video